गुड मॉर्निंग विद्यार्थियों। समुद्र विज्ञान में आज का जो हमारा टॉपिक है वो है महासागरीय लवणता, ओशियन सैलिनिटी। सबसे पहले हम बात करते हैं महासागरीय लवणता क्या है। तो सागरीय जल के भार एवं उसमें घुले हुए पदार्थों के भार के अनुपात को ही सागरीय लवणता कहते हैं। कि जल का जो भार है, आइसोलेटेड जल का जो भार है और उसके बाद जो उसमें पदार्थ घुले हुए हैं उनका जो भार है उसके बीच में जो आनुपातिक संबंध होगा वो सागरीय लवणता कहलाता है। अगर दूसरे शब्दों में देखें तो एक किलोग्राम सागरीय जल में घुले हुए ठोस पदार्थों की कुल मात्रा को भी लवणता कहा जाता है। सामान्य रूप से सागरीय लवणता को प्रति हज़ार ग्राम जल में स्थित लवण की मात्रा के रूप में दर्शाया जाता है कि प्रति हज़ार ग्राम जल में कितनी लवण की मात्रा है उसके रूप में दिखाया जाता है। वैसे तो महासागरों में लवणता का प्रभाव न केवल उसमें रहने वाले जीवों और वनस्पतियों पर होता है, बल्कि महासागरों की भौतिक विशेषताएं जैसे तापक्रम, घनत्व, धाराएं, दबाव आदि भी लवणता से प्रभावित होती हैं। सागर का हिमांक मतलब फ्रीजिंग पॉइंट लवणता पर आधारित होता है, अर्थात अधिक लवणयुक्त सागर देर में जमता है और जिनमें लवण कम है वो जल्दी जम जाते हैं। इसी तरह सागर का क्वथनांक या उबाल बिंदु भी सामान्य जल से ऊंचा रहता है, जो लवणीय सागर है उनका। फिर वाष्पीकरण की मात्रा सागरीय लवणता से नियंत्रित होती है। अगर लवणता अधिक है तो वाष्पीकरण न्यून होगा और सागरीय लवणता के कारण जल का घनत्व भी बढ़ता जाता है। इस तरह सागर में लहर एवं धाराएं, मछली, सागरीय जीव, प्लैंकटन आदि लवणता से नियंत्रित होते हैं। वैसे तो अगर आप देखें कि सागरीय जल के संगठन में सक्रिय घोलक है, सागरीय जल एक सक्रिय घोलक रूप में होता है, जिस कारण उसमें कई प्रकार के खनिज घुली हुई अवस्था में रहते हैं। प्रतिवर्ष सागरों में लवण लाया जाता है नदियों द्वारा या वायु द्वारा, उसकी कुल मात्रा में निरंतर ही वृद्धि होती रहती है। फिर भी हम यूँ अगर देखें कि कितनी कुल लवणता है तो यूँ कह सकते हैं कि समस्त सागरीय जल के लवण को निकाल कर अगर ग्लोब पर फैला दिया जाए तो उसकी मोटाई 105 फीट मतलब 45.7 मीटर हो जाएगी और यदि उसे केवल धरातल पर बिछाया जाए तो मोटाई 500 फीट एक सौ बावन पॉइंट चार मीटर तक हो जाएगी। और अगर आप मूल रूप से देखें तो लवण के प्रकार कई होंगे जो सागर में मिलते हैं, लेकिन उसमें फिर भी सोडियम क्लोराइड की मात्रा सर्वाधिक होती है। 77.8 प्रतिशत सोडियम क्लोराइड सागरीय जल में लवण के रूप में पाया जाता है। फिर है magnesium chloride, magnesium sulphate, calcium sulphate, potassium sulphate, calcium carbonate, magnesium bromide, ये और अन्य प्रकार के लवण हैं जो आपको सागरों में मिलते हैं। अब हम बात करते हैं सागरीय लवण के स्रोत। अब तक हमने बात की कि सागर में लवण पाया जाता है, महासागरों में लवण पाए जाते हैं जिसमें सोडियम क्लोराइड की मात्रा सर्वाधिक होती है। अब हम बात करते हैं कि ये लवण सागर तक कैसे आता है।
तो आप अगर देखें तो सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत पृथ्वी है। प्रारंभ में जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई और प्रथम ठोस पपड़ी मतलब क्रस्ट का निर्माण हुआ तो क्रस्ट में लवण की मात्रा अधिक थी। पपड़ी के विघटन तथा वियोजन के कारण जैसे जैसे क्रस्ट का मैन्युफैक्चरिंग होती गई वैसे वैसे उसमें विघटन और वियोजन हुआ और अपरदन के कई कारकों ने उस पर कार्य किया, जिसमें मुख्य रूप से पवन और नदियाँ, ये दोनों ही स्थल से लवण को जल की ओर लेकर गए या सागर की ओर लेकर गए, जिसके कारण लवण की मात्रा में वृद्धि होने लगी। नदियाँ सागर तक लवण पहुँचाने वाले कारकों में सर्वप्रमुख थी। इसके अलावा पवन द्वारा भी नमक का स्थल से सागर की ओर स्थानांतरण हुआ। वर्तमान समय में भी नदियाँ सागर में लवण का निक्षेप करती हैं। अब यहाँ एक छोटा सा क्वेश्चन है कि जो नदियाँ ले जाती हैं लवण और जो सागर में लवण है, उन दोनों में अत्यधिक विभिन्नता है। अगर हम देखें तो नदियों द्वारा लाए गए लवण में कैल्शियम की मात्रा साठ प्रतिशत प्रतिशत होती है और अगर आप सागरीय जल में देखें तो उसमें जो लवण है सोडियम क्लोराइड, उसका परसेंट सेवेंटी सेवन है। तो नदियों के लवण में सोडियम क्लोराइड का तो केवल दो प्रतिशत होता है। तो फिर ये जो कैल्शियम होता है, जो नदियाँ अपने साथ ला रही है, वो सोडियम क्लोराइड में कैसे चेंज हो जाता है? अगर आप देखें तो सागरीय जल में नदियों द्वारा लाए गए लवण की मात्रा अगर सर्वाधिक माने तो कैल्शियम क्लोराइड लाया जाता है। तो अगर कैल्शियम आ रहा है तो वहाँ तो लवणता का जो मुख्य कारक होगा वो कैल्शियम होगा। लेकिन अगर आप सागरीय जल में देखेंगे तो वहाँ सोडियम क्लोराइड प्रमुख लवण होगा जो सतहत्तर परसेंट रखता है। तो इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि नदियाँ सागरीय लवणता की प्रमुख स्रोत नहीं है। नदियों द्वारा लाए गए कैल्शियम की अधिकांश मात्रा का सागरीय जीव तथा वनस्पतियाँ उपभोग कर लेते हैं। वास्तव में नदियों द्वारा लाया गया लवण सागर में मिलने पर कुछ परिवर्तित हो जाता है। और इसके अलावा जो अन्य कारक है जहाँ से लवणता आती है तो वो है ज्वालामुखी से निसृत राख। ये ज्वालामुखी कहीं भी हो सकते हैं, ये स्थल में, स्थल से हो सकते हैं तो नदियाँ इनको जल में ले आएँगी, या फिर आंतरिक जल में भी आंतरिक क्रस्ट पर जहाँ हुआ है वहाँ पर अगर ज्वालामुखी उद्भेदन होता है तो वो राख होगी, वो भी एक तरह से लवणता सागर में बढ़ा देती है। अगला आप देखें सागरी लवणता के नियंत्रक कारक। एक महासागर से दूसरे महासागर में लवण की मात्रा में पर्याप्त अंतर पाया जाता है। इतना ही नहीं, आप देखेंगे तो एक ही महासागर के विभिन्न भागों में भी लवण की मात्रा में अंतर होगा। महासागरों, सागरों तथा झीलों में लवण की मात्रा को प्रभावित करने वाले कारकों को ही नियंत्रक कारक या कंट्रोलिंग फैक्टर्स कहा जाता है। इन कारकों में मुख्य रूप से है वाष्पीकरण, वर्षा द्वारा जल की आपूर्ति, नदी के जल का आगमन, वायुदाब तथा वायु दिशा, सागरीय धाराएँ तथा लहरें। सबसे पहले हम बात करते हैं वाष्पीकरण की। तो जैसे कि पहले मैंने बताया है कि अगर सागरीय लवणता अधिक है तो वाष्पीकरण न्यून होगा, लेकिन वाष्पीकरण से किस तरह से लवणता प्रभावित होती है उसे हम देखें तो वाष्पीकरण तथा लवण की मात्रा में सीधा संबंध होता है। जितना वाष्पीकरण तीव्र तथा अधिक होगा लवणता उतनी ही बढ़ती जाती है।
वाष्पीकरण के साथ पवन में आर्द्रता की न्यूनता का होना अनिवार्य होता है। जहाँ पर तापक्रम ऊँचा रहता है और वाष्पीकरण अधिक होता है, वहाँ पर लवणता अधिक होती है, जैसे कि कर्क तथा मकर रेखाओं के पास। भूमध्य रेखीय भागों में उच्च तापक्रम तथा अधिक वाष्पीकरण के होते हुए भी अत्यधिक आर्द्रता के कारण लवणता उतनी अधिक नहीं हो पाती है। देखिए कॉन्फ्लिक्ट है, ये ध्यान रखें आप कि कर्क रेखा और मकर रेखाओं के पास में तापमान अधिक है और वाष्पीकरण अधिक है, इसलिए वहाँ लवणता अधिक होगी क्योंकि वहाँ आर्द्रता कम है। जबकि ये दोनों ही चीज़ तापक्रम और वाष्पीकरण सर्वाधिक होगा भूमध्य रेखा पर, लेकिन वहाँ प्रतिदिन वर्षा होने के कारण आर्द्रता ज़्यादा होगी, इसलिए लवणता कम होगी। अयनवर्ती भाग हैं जो कि कर्क रेखा मकर रेखा, वहाँ प्रतिदिन अधिक जलवृष्टि, अयनवर्ती भागों में क्योंकि भूमध्य रेखीय जो क्षेत्र वहाँ प्रतिदिन जलवृष्टि के कारण सागरों में जल की वापसी होती रहती है, इसलिए लवणता वहाँ सामान्य रहती है। जबकि ये कर्क रेखा और मकर रेखा में वाष्पीकरण अधिक होता है, तापक्रम अधिक होता है, इसलिए लवणता अधिक पाई जाएगी। दूसरा है आपका कारण वर्षा द्वारा जल की आपूर्ति। स्वच्छ जल की अधिक मात्रा के कारण भी लवणता कम होती जाती है। जिन भागों में अत्यधिक जल वर्षा होती है वहाँ पर लवणता कम हो जाती है। भूमध्य रेखीय प्रदेशों में उच्च तापक्रम के होते हुए घनघोर वृष्टि के कारण लवणता कम पाई जाती है, जबकि अयनवर्ती भाग मतलब कर्क रेखा और मकर रेखा वाले भाग न्यून वर्षा के कारण अधिक लवणता पाई जाती है। ध्रुवीय तथा उपध्रुवीय भागों में अत्यधिक हिम वर्षा के कारण निर्मित हिमानी सागरों में हिम पहुंचाते रहते हैं, जो कि शीतोष्ण प्रदेशों में पहुँचने पर पिघलकर सागर की लवणता को कम कर देते हैं। परिणाम स्वरूप ध्रुवों के चतुर्दिक कम लवणता की मेखला पाई जाती है। <clears throat> फिर है आपका तीसरा, नदी के जल का आगमन। यद्यपि नदियाँ सागर में अपने साथ लवण लाती हैं, तथापि उनके साथ स्वच्छ जल की मात्रा इतनी अधिक होती है कि उनके मुहाने के पास लवणता में कमी आ जाती है। जैसे उदाहरण के लिए आप देखें, Ganga, Congo, Niger, Amazon, Saint Lawrence आदि नदियों के मुहाने वाले भागों में कम लवणता पाई जाएगी। बंद सागरों में ये प्रभाव अत्यधिक स्पष्टता के साथ परिलक्षित होगा। कृष्ण सागर, काला सागर में डैन्यूब, नीपर, निस्टर आदि नदियों के गिरने के कारण लवणता मात्र 18 प्रतिशत पाई जाती है। स्मरणीय है कि जहाँ पर वाष्पीकरण की मात्रा स्वच्छ जल की आपूर्ति से अधिक होती है, वहाँ पर लवणता बढ़ती जाती है। उदाहरण के लिए जैसे भूमध्य सागरीय क्षेत्र है, वहाँ दस हज़ार सागरीय जल में 40 ग्राम लवणता की मात्रा पाई जाती है। अगला है आपका वायुदाब तथा वायु दशाएँ। प्रतिचक्रवाती दशाएँ स्थिर पवन उच्च तापक्रम के साथ लवणता में वृद्धि करती है। जो अयनवर्ती भाग हैं जैसे कर्क रेखा, मकर रेखाएँ, वहाँ ये दशाएँ होती हैं। परिणाम स्वरूप उच्च लवणता पाई जाती हैं। हवाएँ लवणता के पुनर्वितरण में भी सहायता करती हैं। ये हवाएँ अपने साथ खारे पानी को दूसरे स्थान पर पहुँचा देती है, जिस कारण वहाँ की लवणता बढ़ जाती है।
परंतु जहाँ से जल हटाया जाता है, वहाँ पर उसके स्थान की पूर्ति के लिए नीचे से जल ऊपर आता है। परिणाम स्वरूप लवणता कम हो जाती है। जैसे कि आप देखें, व्यापारिक हवाएँ महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे, महासागरों के पूर्वी किनारों से खारे जल को महाद्वीपों के पूर्वी किनारे पर लाकर वहाँ की लवणता बढ़ा देती है। इसी कारण से मैक्सिको की खाड़ी में लवणता प्रति हज़ार ग्राम में तीस ग्राम से प्रति हज़ार ग्राम में सैंतीस ग्राम पाई जाती है, जबकि कैलिफोर्निया तट पर लवणता कम पाई जाती है। पछुआ हवाएँ महाद्वीपों के पूर्वी तट पर लवणता लवणता को कम कर देती हैं, परंतु पश्चिमी तटों पर बढ़ा देती हैं। कभी कभी इन हवाओं के कारण लवणता घट भी जाती है, क्योंकि इन हवाओं के कारण कम खारे तथा अधिक खारे जल में मिश्रण हो जाता है। जो पांचवा है वो है सागरीय गतियाँ। सागरीय धाराओं का प्रमुख कार्य सागरीय जल में मिश्रण करना है। अतः इनके द्वारा लवणता के वितरण पर भी प्रभाव पड़ता है। सागरीय धाराएँ निश्चय ही लवणता को बढ़ाने तथा घटाने का कार्य करती हैं। भूमध्यरेखीय गर्म धाराएँ महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में लवण को पूर्वी तटीय भागों में पहुंचाकर वहां की लवणता बढ़ा देती है। मैक्सिको की खाड़ी में इसी कारण से उच्च लवणता पाई जाती है। गल्फ स्ट्रीम की गर्म धारा यूरोप के उत्तरी पश्चिमी तट पर लवणता को बढ़ा देती है। लेब्राडोर की ठंडी धारा के कारण उत्तरी अमेरिका के उत्तरी पूर्वी तटीय भाग में लवणता घट जाती है। बंद सागरों में इन धाराओं का प्रभाव नगण्य होता है, परंतु वे सीमांत सागर जो कि सागर से चौड़े प्रवेश द्वार द्वारा मिले होते हैं, इन धाराओं से प्रभावित होते हैं। अगर आप देखें अब कि मुख्य बिंदु है जो लवणता के, वो है सागरीय लवणता पर मुख्य रूप से तीन कारकों का प्रभाव पड़ता है। सबसे पहले है वर्षा के कारण लवणता में कमी होती है, वाष्पीकरण के कारण लवणता में वृद्धि होती है और मिश्रण की प्रक्रिया के कारण लवणता में परिवर्तन होता है। तो पहला है आपका वर्षा होगी तो लवणता कम होगी, वाष्पीकरण होगा तो लवणता अधिक होगी। और इसमें एक शब्द पर ध्यान दें आप कि अगर लवणता अधिक है तो वाष्पीकरण न्यून होगा। दोनों में देखो कॉन्फ्लिक्ट है यहाँ पर कि अगर वाष्पीकरण हो रहा है ज़्यादा तो लवणता ज़्यादा होगी, लेकिन अगर किसी सागर में लवणता ज़्यादा है तो वहाँ वाष्पीकरण कम होगा। और अगर मिश्रण की क्रिया, मिश्रण की क्रिया किसी भी द्वारा हो सकती है, सागरीय लहरों द्वारा हो सकती है, व्यापारिक पवनों द्वारा हो सकती है, पछुआ पवनों द्वारा हो सकती है, तो उसके कारण लवणता में परिवर्तन होता रहता है। अगर आप संक्षेप रूप से देखें तो वर्षा के कारण लवणता घटती है, बड़ी नदियों के जल के महासागरों में आने पर तटीय जल की लवणता कम होती है, सागरीय हिम के पिघलने पर लवणता में ह्रास होता है, वाष्पीकरण के फलस्वरूप सागरीय लवणता में वृद्धि होती है, उच्च वायुमंडलीय वायुदाब तथा प्रतिचक्रवाती दशाओं के कारण सागरीय लवणता बढ़ती है, उच्च अक्षांशों में सागरीय जल के जमने तथा हिम के निर्माण के कारण सागरीय लवणता में वृद्धि होती है। विभिन्न विशेषताओं वाले विभिन्न जलराशियों के मिश्रण के कारण सागरीय जल की लवणता में विषमता आती है। प्रचलित हवाओं एवं महासागरीय धाराओं के कारण सागरीय लवणता में क्षेत्रीय विभिन्नता आती है। ये तो है मूल। अब हम बात करते हैं सागरीय लवणता के वितरण की।
अगर आप देखें तो महासागरों की औसत लवणता है प्रति हज़ार ग्राम में 35 ग्राम लवण की मात्रा। परंतु प्रत्येक महासागर, सागर, झील आदि में लवण की मात्रा में अंतर होता है और यह अंतर क्षैतिज रूप से भी हो सकता है और लंबवत दोनों रूप में होता है। बंद, कुछ बंद खुले सागरों में लवणता में अंतर होगा। अब वर्गीकरण देखेंगे तो हम वर्गीकरण के मुख्य रूप से दो आधार होंगे, अक्षांशीय वितरण और लंबवत वितरण। अक्षांशीय वितरण को फिर आप दो भाग में बांटा है, जैसे क्षैतिज वितरण और लंबवत वितरण। क्षैतिज को फिर आप दो में बांटते हैं, सबसे पहले अक्षांशीय वितरण और फिर प्रादेशिक वितरण। क्षैतिज वितरण में सबसे पहले देखें सागरों में लवणता के क्षैतिज वितरण को समलवण रेखा के रूप से दर्शाया जाता है, जिसे कहते हैं आइसोहेलाइन। देखिए शब्द पे ध्यान दीजिएगा, आइसोहेलाइन स्पेलिंग होगी I S O H A L I N E. Objective questions कई बार पूछा जाता है, आइसोहेलाइन क्या बताती है, तो आइसोहेलाइन सागरीय लवणता की एक समान सागरीय लवणता को दर्शाने वाली रेखाएं होती हैं। सागरों में समान लवण वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखाओं को समलवण रेखाएं कहते हैं। क्षैतिज वितरण में मुख्य रूप से अक्षांशों का सहारा लिया जाता है। इसके अलावा प्रादेशिक वितरण पर भी अलग से बात करेंगे। पहले हम सबसे बात करते हैं अक्षांशीय वितरण में। सागरीय लवण की मात्रा तथा वितरण पर अक्षांशों का अधिक नियंत्रण होता है। जैसे भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर सामान्य रूप से लवणता में कमी आती जाती है, सामान्य है ये दशा। आप जब जैसे देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भूमध्य रेखा पर लवणता कम है, लेकिन आप जैसे अयनवर्ती कर्क रेखा और मकर रेखाओं पर जाओगे वहाँ लवणता आपको ज़्यादा मिलेगी, और जैसे आप भूमध्य रेखा पर जाओगे तो लवणता कम होगी। देखिए अगर सामान्य रूप से देखा जाए तो भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर लवणता क्रमशः घटती जाती है। ये एक सामान्य स्थिति है। बाकी बहुत सारी ऐसी बातें हो सकती है जो कॉन्फ्लिक्ट होंगे आपके सामने, वो अलग हैं। अब इसमें बात करें तो भूमध्य रेखा पर उच्चतम लवणता नहीं होती, फिर भी जैसे मैंने आपको पहले बताया यहाँ पर तापमान उच्च है, वाष्पीकरण उच्च है, लेकिन वर्षा का जल लवणता को कम कर देता है। भूमध्य रेखा पर लवणता की मात्रा है प्रति हज़ार ग्राम में चौबीस ग्राम लवणता, और उच्चतम लवणता पाई जाएगी 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के बीच में। मतलब हो गया अयनवर्ती क्षेत्र, चाहे वो उत्तरी गोलार्ध में हो चाहे दक्षिणी गोलार्ध में। उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा और दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा, वहाँ पर लवणता की मात्रा है प्रति हज़ार ग्राम में 36 ग्राम लवणता। यहाँ पर तीनों विशेषताएं मिल जाती हैं, उच्च तापक्रम है, उच्च वाष्पीकरण है और न्यून आर्द्रता। इसीलिए दक्षिणी गोलार्ध में 10 डिग्री से 30 डिग्री अक्षांशों के मध्य प्रति हज़ार ग्राम में 35 ग्राम लवणता की मात्रा पाई जाती है। दोनों गोलार्धों में 40 डिग्री से 60 डिग्री अक्षांशों के मध्य लवणता में कमी आ जाती है। परिणाम स्वरूप वह घटकर उत्तरी गोलार्ध में प्रति हज़ार ग्राम में 31 ग्राम लवणता और दक्षिणी गोलार्ध में प्रति हज़ार ग्राम में 33 ग्राम लवणता पाई जाती है। ध्रुवों के पास हिम के पिघलने से प्राप्त जल की आपूर्ति के कारण लवणता में और अधिक कमी आ जाती है।
फिर हम बात करते हैं, इस प्रकार आप देख सकते हैं महासागरों में लवणता के चार मंडल हैं। पहला है भूमध्य रेखीय क्षेत्र का अपेक्षाकृत कम लवणता का मंडल, अयनवर्ती मतलब कर्क रेखा और मकर रेखा वाले क्षेत्रों के अधिकतम लवणता का मंडल, और शीतोष्ण कटिबंधीय कम लवणता का मंडल, और ध्रुवीय तथा उपध्रुवीय न्यून लवणता का मंडल। अब हम बात कर रहे हैं प्रादेशिक वितरण पर। तो प्रादेशिक वितरण के अंतर्गत महासागरों में लवणता का वितरण या तो अलग अलग रूपों में लिया जाता है या विभिन्न लवण मंडलों के अंतर्गत लिया जाता है। सबसे पहले बात करेंगे प्रशांत महासागर में लवणता का वितरण। प्रशांत महासागर के आकार तथा वृहद क्षेत्रफल के कारण उसके विभिन्न भागों में लवणता में पर्याप्त अंतर होगा। भूमध्य रेखा के पास लवणता प्रति हज़ार ग्राम में चौंतीस पॉइंट पिचासी ग्राम होती है। उत्तरी गोलार्ध में पंद्रह डिग्री से बीस डिग्री अक्षांशों के मध्य उच्च लवणता प्रति हज़ार ग्राम में पैंतीस ग्राम लवणता और दक्षिण प्रशांत महासागर में प्रति हज़ार ग्राम पे छत्तीस ग्राम लवणता पाई जाती है। उत्तरी प्रशांत महासागर में इन अक्षांशों के उत्तर में महासागर के पश्चिमी भाग में ओखोटस्क तथा मंचूरिया के पास ठंडी धारा के कारण हिम के पिघलने से प्राप्त जल की आपूर्ति के कारण यह घटकर प्रति हज़ार ग्राम में इकतीस ग्राम हो जाती है। मध्य अमेरिका, कैलिफोर्निया तथा पीरू तट के पास जल के स्थानांतरण तथा नीचे से जल के ऊपर आने के कारण लवणता कम पाई जाती है। फिर सामान्य से आ, आप कहेंगे कि हम मूल रूप से देख लें तो सामान्य से अधिक लवणता वाले प्रदेश हैं लाल सागर, जहाँ प्रति हज़ार ग्राम में सैंतीस से इकतालीस ग्राम लवणता पाई जाएगी। फिर है फारस की खाड़ी, जिसमें प्रति हज़ार ग्राम में सैंतीस से अड़तीस ग्राम लवणता की मात्रा है। और फिर है रूम सागर। तो अगर सागरों के बारे में बात की जाए तो सर्वाधिक जो लवणता है वो लाल सागर में पाई जा रही है। फिर सामान्य लवणता वाले हैं कैरेबियन सागर, बांस जल डमरू मध्य और कैलिफोर्निया की खाड़ी। और अब हम बात कर रहे हैं उसके बाद अटलांटिक महासागर में लवणता की मात्रा। ये तो है आपके सागरों की बात। अब हम बात करें अटलांटिक महासागर में लवणता की मात्रा। अटलांटिक महासागर में औसत लवणता प्रति हज़ार ग्राम में पैंतीस पॉइंट सड़सठ ग्राम पाई जाती है। भूमध्य रेखा पर उच्चतम लवणता न मिलकर 15 से 20 डिग्री अक्षांशों के मध्य पाई जाती है। पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास प्रति हज़ार ग्राम में चौंतीस पॉइंट अड़सठ ग्राम लवण पाया जाता है। पंद्रह डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास प्रति हज़ार ग्राम में छत्तीस ग्राम लवण पाया जाता है और पंद्रह डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर प्रति हज़ार ग्राम में सैंतीस पॉइंट सात सात ग्राम लवणता पाई जाती है। फिर अटलांटिक महासागर के जो आंशिक बंद सागर हैं वो सीमांत सागरों में लवणता के वितरण का भिन्न प्रारूप देखने को मिलता है। वहाँ पर उच्च अक्षांशों में कम लवणता होते हुए भी उत्तरी सागर में उच्च लवणता पाई जाती है, क्योंकि इसमें गल्फ स्ट्रीम के कारण लवण का समावेश कर दिया जाता है। इसके विपरीत जो बाल्टिक सागर है वहाँ न्यूनतम लवणता पाई जाएगी। अब हम बात कर रहे हैं हिंद महासागर में लवणता का वितरण।
तो उत्तरी हिंद महासागर में ज़ीरो डिग्री से दस डिग्री अक्षांशों के मध्य प्रति हज़ार ग्राम में पैंतीस पॉइंट चौदह ग्राम लवणता की पाई जाएगी, परंतु बंगाल की खाड़ी में यह घटकर प्रति हज़ार ग्राम में तीस ग्राम लवणता हो जाती है और गजों की गंगा नदी के कारण स्वच्छ जल की अपार राशि खारेपन को कम कर देती है। ये कारण है कि बंगाल की खाड़ी में जो लवणता है वो कम रहती है। अरब सागर में जो लवणता की मात्रा है वो ज़्यादा रहेगी, प्रति हज़ार ग्राम में छत्तीस ग्राम लवणता, क्योंकि यहाँ पर अपेक्षाकृत शुष्क मौसम के कारण वाष्पीकरण अधिक होता है तथा नदियों द्वारा लाए गए जल की मात्रा भी कम होती है। और अब आप देखें हिंद महासागर में जो आंशिक बंद महासागर है, जैसे कि फारस की खाड़ी के अग्रभाग में लवणता प्रति हज़ार ग्राम में सैंतीस ग्राम, आंतरिक भाग में प्रति हज़ार ग्राम में चालीस ग्राम और लाल सागर में लवणता है प्रति हज़ार ग्राम में छत्तीस ग्राम से इकतालीस ग्राम तक पाई जाती है, क्योंकि उच्च तापक्रम के कारण वाष्पीकरण अधिक होता है तथा वर्षा कम होती है। फिर भी अब बात करते हैं अंतर्देशीय सागरों तथा झीलों में लवणता। महाद्वीपों के भीतर पाए जाने वाले सागरों तथा झीलों में लवणता के वितरण पर वाष्पीकरण, उच्च तापक्रम, नदियों द्वारा जल की आपूर्ति के अलावा उनसे निकलने वाली नदियों का भी प्रभाव होता है। जिस आंतरिक सागर या झील से नदी निकलती है उसकी लवणता कम होती है, क्योंकि नदी अपने साथ लवण ले जाती है। कैस्पियन सागर के उत्तरी भाग में लवणता प्रति हज़ार ग्राम में चौदह ग्राम पाई जाती है, क्योंकि वोल्गा, यूराल आदि नदियों द्वारा स्वच्छ जल की आपूर्ति होती रहती है। दक्षिण भाग में काराबुगास की खाड़ी में लवणता प्रति हज़ार ग्राम में सत्रह ग्राम पाई जाती है। अब अगर आप बात करें तो संयुक्त राज्य अमेरिका की ग्रेट सॉल्ट लेक सर्वाधिक लवणता रखती है, प्रति हज़ार ग्राम में 220 ग्राम लवणता। मृत सागर डेड सी में है प्रति हज़ार ग्राम में 238 ग्राम लवणता की मात्रा और टर्की की वॉन झील में है प्रति हज़ार ग्राम में 330 ग्राम लवणता। तो ये ऐसी तीन है जो सर्वाधिक लवणता रखते हैं। फिर आप देखिए अगर लंबवत, अभी हमने बात की क्षैतिज वितरण की, जिसमें आपने प्रादेशिक के बारे में बात की और अक्षांशीय के बारे में भी। अब हम बात कर रहे हैं लंबवत वितरण जो गहराई के साथ होगा। महासागरों में लंबवत वितरण के विषय में किसी निश्चित नियम का प्रतिपादन नहीं कर सकते, क्योंकि कहीं पर लवणता गहराई के साथ घटती है तो कहीं पर बढ़ती है। सामान्य रूप से आप कह सकते हैं कि उच्च अक्षांशों में गहराई के साथ लवणता बढ़ती है, मध्य अक्षांशों में 200 फैदम तक लवणता बढ़ती है, फिर पुनः घटने लगती है और भूमध्य रेखा पर लवणता बढ़ती जाती है परंतु पुनः गहराई में घटने लगती है। और मूल रूप से आप देखें तो शीतकटिबंधीय महासागरों में 300 से 1000 मीटर की गहराई तक लवणता में वृद्धि होती है, परंतु 1000 मीटर गहराई के नीचे लवणता स्थिर हो जाती है। निम्न अक्षांश मतलब कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच में उष्णकटिबंधीय सागरों में लवणता में 300 मीटर से 1000 मीटर गहराई तक ह्रास होता है, परंतु 1000 मीटर की गहराई से आगे लवणता स्थिर रहती है। इस तरह स्पष्ट है कि 300 मीटर से 1000 मीटर की गहराई में लवणता में तीव्र परिवर्तन होता है। इस परत को हेलोक्लाइन परत कहते हैं। सागरीय जल की सबसे ऊपरी परत में अधिकतम लवणता होती है, गहराई के साथ लवणता में कमी होती जाती है। तो इस तरह से यह आपका टॉपिक हुआ महासागरीय लवणता। धन्यवाद।